अखिलेश यादव ने मंगलवार को नतीजों से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उन्होंने काउंटिंग से पहले भाजपा सरकार पर गड़बड़ी का आरोप भी लगाया था। अखिलेश ने कहा था कि वाराणसी में ईवीएम को इधर उधर किया जा रहा है, जहां बीजेपी हार रही है। उन जिलों के डीएम के पास मुख्यमंत्री और प्रमुख सचिव का फोन जा रहा है। काउंटिंग स्लो रखिएगा। उन्होंने कहा था कि बनारस में ईवीएम का एक ट्रक पकड़ा गया है, एक ट्रक भाग गया है। बरेली में कूड़े की गाड़ी में बैलेट पेपर से भरे तीन बक्से मिले हैं। सोनभद्र में भी हेराफेरी की जा रही है। सरकार वोट की चोरी कर रही है। हालाँकि देर शाम एसीएस नवनीत सहगल ने इन सब आरोपों का खंडन किया। उन्होंने कहा कि चुनाव में इस्तेमाल सभी ईवीएम स्ट्रांग रूम में सीआरपीएफ के कब्जे में हैं। उधर सपा के प्रतिनिधिमंडल ने इन मामलों की शिकायत चुनाव आयोग से की है।
ईवीएम्स के बारे में ये मानना है कि किसी भी वेयर हाउस में रखी हो या किसी भी स्ट्रांग रूम में रखी हो तो बिना प्रत्याशी के जानकारी के आप मूव नहीं कर सकते हैं। अगर आपको ईवीएम्स को मूव करना है तो कम से कम जो प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं उनकी जानकारी में होना चाहिए। और सोचिए, मुख्यमंत्री आवास से प्रमुख सचिव, मुख्यमंत्री जगह-जगह फोन कर रहे हों और डीएम्स को बता रहे हों। ये घबरा गए उसी दिन जिस दिन अखबारों में कुछ जगह आया कि कहीं पार्क की सफाई हो रही है, कहीं घर की सफाई हो रही है। और आप में से वो लोग हैं जो ज़मीन पर घूमे हैं, जो ज़मीन पर चुनाव चल रहा है वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ था, जनता के अंदर नाराजगी थी। ये जो कल एग्जिट पोल आए हैं, मैं एग्जिट पोल पर बोलना नहीं चाहता था, लेकिन जो एग्जिट पोल आए हैं वो कहीं ना कहीं परसेप्शन ये क्रिएट करना चाहते हैं कि हाँ भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, जिससे वो चोरी भी करें अगर वो भी ना पता लगे कि हाँ चोरी हुई है। इसीलिए अगर हमने वोट दिया है, अगर हमने वोट दिया है तो मैं अपने नौजवानों से, किसानों से और आम लोगों को कहूँगा कि उतनी हमारी जिम्मेदारी बनती है कि वोट को हम बचाएं। अगर वोट नहीं गिना जाएगा तो लोकतंत्र कहाँ जाएगा? और ये लोकतंत्र की आखिरी लड़ाई है। मैंने कई बार कहा कि uttar pradesh का चुनाव लोकतंत्र की आखिरी लड़ाई है। इसके बाद तो जनता को क्रांति करनी पड़ेगी, तभी बदलाव आएगा।
वहीं रूस और यूक्रेन के बीच चल रहा युद्ध आज चौदहवें दिन में प्रवेश कर चुका है। युद्ध को 300 घंटे से ज्यादा हो गए हैं। रूस को रोकने के लिए दुनिया भर के तमाम देश अलग-अलग प्रतिबंध लगा रहे हैं, लेकिन रूस पर इसका कोई असर पड़ता नहीं दिख रहा। वो लगातार यूक्रेन के शहरों में बम और मिसाइल से हमले कर रहा है। खार्किव के बाद यूक्रेन की राजधानी कीव भी खंडहर में तब्दील हो गई है।
अन्य शहरों का भी यही हाल होता जा रहा है। अधिकतर इमारतें बर्बाद हो चुकी हैं। कीव के अलावा यूक्रेन के कुछ और शहरों को रूसी सैनिक पहले ही खंडहर बना चुके हैं। जिन शहरों में सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा है उनमें खार्किव, बुका और इरपिन शामिल है। यहाँ कई इमारतें पूरी तरह से खंडहर हो चुकी हैं। अधिकतर लोग यहाँ से जा चुके हैं, जो बचे हैं वो भी खौफ में हैं। खार्किव के फ्रीडम स्क्वायर को देखकर ही बर्बादी का अंदाजा लग जाता है।